कबीरदास के दोहे और रामायण एक बड़ा ही अनोखा मेल है, किंतु अगर कबीरदास के दोहों पर नजर डालें तो वह मानव जीवन की असलियत बताती है और यही काम रामायण द्वारा किया गया था। कबीर के दोहे जहां मानव को समझाती है कि क्या सही है और क्या गलत, वहीं रामायण मानव जीवन की शुरुआत से लेकर उसके अंत तक की पूरी जीवन शैली का ज्ञान प्रदान करती है। कैसा जीवन बिताने पर और कैसा कर्म करने पर क्या परिणाम हो सकता है, यह ज्ञान हमें रामायण द्वारा प्राप्त होता है। कबीर के दोहे हमें केवल सही और गलत के बारे में सिखाते हैं, जो कि बहुत उपयोगी है, क्योंकि उन्होंने जो देखा है वही बताया है। लोग रामायण में श्री राम को भगवान मानने की वजह से मानव जीवन की सच्चाई भुला देते हैं, जबकि वह यह भूल जाते हैं कि श्री राम भगवान के रूप में एक मानव ही थे जिन्होंने संसार के कल्याण हेतु जन्म लिया था। कबीर वह थे जिन्होंने जब अपने जीवन का कुछ समय व्यतीत कर लिया, तब उन्होंने मानव जीवन को समझा और धर्म निष्पक्ष होकर वह बातें बताईं जिनसे मानव जीवन सफल हो सके, मनुष्य अपने कार्यों में सफल हो सके और एक बेहतर इंसान बन सके। मुझे आशा है कि आप कबीर के दोहे और रामायण के ज्ञान द्वारा मानव जीवन की असलियत समझेंगे और अपने जीवन में सफलता प्राप्त करेंगे। दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे न कोय। जो सुख में सुमिरन करे, दुख कहे को होए। दुख में सभी परमात्मा को याद करते हैं, लेकिन सुख में कोई नहीं करता। यदि हम सुख में भी परमात्मा का ध्यान करें तो जीवन में दुख के लिए कोई जगह नहीं बचेगी। जिस प्रकार रामायण में हनुमान जी हर समय प्रभु श्री राम का ध्यान करते थे, चाहे वह सुखी हो या दुखी, हर समय केवल अपने प्रभु श्री राम का जाप करते थे, इसीलिए वे हमेशा प्रसन्न रहते थे। तिनका कभू न निंदिए जो पांव तले होए, कभू उड़ आंखों में पड़ी पीर घनेरी होए। तिनके को कभी छोटा नहीं समझना चाहिए, चाहे वो आपके पांव तले ही क्यों ना हो, क्योंकि यदि वह उड़कर आपकी आंखों में चला जाए तो बहुत तकलीफ देता है। जैसे रामायण में हनुमान ने छोटा रूप धरकर द्वार पर खड़ी लंकिनी को एक ही घूंसा मारकर उनको घायल कर दिया था, जबकि लंकनी ने सोचा था कि वह इतने छोटे रूप में उनका क्या बिगाड़ लेंगे। माला फेरत जुग भया, फिरा न मन का फेर, कर का मन का डार दें, मन का मन का फेर। कबीर दास जी कहते हैं कि मनुष्य पूरी जिंदगी ईश्वर की माला का जाप करता रहता है, किंतु मन रूपी मायाजाल में फंसा रहता है। मनुष्य को मन के मायाजाल से मुक्त होना चाहिए और उसे काबू में रखना चाहिए, अर्थात मन का सुधार करना चाहिए।
जैसे रामायण में रावण भगवान शिव का परम भक्त था, किंतु फिर भी वह अपनी मन की इच्छाओं के मायाजाल से मुक्त नहीं हो पाया। अगर वह परम भक्त होने के साथ साथ अपने मन को काबू में रखता तो उसका अंत कभी नहीं होता। गुरु गोविंद दोनों खड़े, काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपनो गोविंद दियो बताए। कबीर जी कहते हैं कि गुरु और भगवान दोनों अगर सामने खड़े हो तो किसके पांव पहले छूने चाहिए, क्योंकि दोनों दोनों ही एक समान हैं। उत्तर, गुरु है क्योंकि गुरु द्वारा ही तो ईश्वर यानी गोविंद का ज्ञान प्राप्त हुआ है। जैसे रामायण में वन में जाने की आज्ञा हेतु श्री राम ने पहले अपने पिता दशरथ के पैर छुए और फिर महर्षि विश्वामित्र जी के, क्योंकि राजा दशरथ ही श्री राम के गुरु समान थे, जिन्होंने उन्हें ऋषियों का सम्मान करना सिखाया था। कबीर माला मनही की और संसारी भीख, माला फेरे हरि मिले, गले रहट के देख। कबीरदास ने कहा है कि माला तो मन की होती है, बाकी तो सब लोग दिखावा है। अगर माला फेरने से ईश्वर मिलता हो तो रहट के गले को देख, कितनी बार माला फिरती है। मन की माला फेरने से ही परमात्मा को प्राप्त किया जा सकता है। जैसे रामायण में रावण और राम दोनों ही भगवान शिव के भक्त थे, किंतु श्री राम मन से उनकी पूजा करते थे और अपने सभी कार्यों में यह निश्चिंत करते थे कि उनमें भगवान शिव की अनुमति हो। इसके विपरीत रावण केवल भगवान शिव को पूजा द्वारा ही प्रसन्न करने की कोशिश करता था, किंतु अपने किए कार्यों पर वह कभी ध्यान नहीं देता था। इसीलिए राम रावण युद्ध के समय भगवान शिव ने प्रभु श्री राम का साथ दिया। सुख में सुमिरन न किया, दुख में किया याद। कह kabira ता दास की कौन सुने फरियाद। मनुष्य सुख में तो अपनों को कभी याद नहीं करता और दुख के समय याद करता है। कबीर दास जी कहते हैं कि ऐसे मनुष्य की प्रार्थना हर कोई नहीं सुनता। जैसे रामायण में सुग्रीव ने बाली से अपना राज्य पाने के बाद श्री राम को दिया वचन भुला दिया था, जबकि जब वह बाली के आतंक से दुखी था तब उसने श्री राम से मदद मांगी थी। लूट सके तो लूट ले, राम नाम की लूट, पाछे फिर पछताओगे, प्राण जाहि जब छूट। कबीरदास जी ने कहा है कि चारों तरफ ईश्वर के नाम की लूट मची है, अगर लेना चाहते हो तो ले लो, जब समय निकल जाएगा तब तू पछताएगा। अर्थात जब तेरे प्राण निकल जाएंगे तो भगवान का नाम कैसे जप पाएगा। जैसे रामायण में हनुमान जी हर समय श्री राम के नाम का जाप करते थे और आनंद प्राप्त करते थे, किंतु रावण अपने अंत समय में श्री राम का नाम लेते हुए पछताता रहा कि उसने ऐसा क्यों नहीं किया। जहां दया तहां धर्म है, जहां लोभ तहां पाप।
जहां क्रोध तहां काल है, जहां क्षमा तहां आप, जहां दया है वहीं धर्म है, और जहां लोभ है वहां पाप है, और जहां क्रोध है वहां काल नाश है, और जहां क्षमा है वहां स्वयं भगवान होते हैं। जैसे रामायण में राम द्वारा दया और धर्म, रावण द्वारा लोभ और पाप, बाली द्वारा क्रोध और काल, और अहिल्या द्वारा क्षमा और भगवान द्वारा उनका उद्धार। धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होए, माली सींचे सौ घड़ा, ऋतु आए फल होए। हे मन, धीरे धीरे सब कुछ हो जाएगा। माली सैकड़ों घड़े पानी पेड़ में देता है, परंतु फल तो ऋतु के आने पर ही लगता है। अर्थात धैर्य रखने से और सही समय आने पर ही काम पूरे होते हैं। जैसे रामायण में रावण द्वारा sita हरण हुआ था और राम द्वारा रावण का विनाश कर मां sita को वापस लाया गया था। मां sita को वापस लाने में समय लगा और भगवान राम ने धैर्यपूर्वक अपनी यात्रा की। वह चाहते तो हनुमान द्वारा मां sita को तुरंत वापस भी ला सकते थे। साई इतना दीजिए, जा में कुटुंब समाए, मैं भी भूखा न रहूं, साधु न भूखा जाए। कबीर दास जी ने ईश्वर से यह प्रार्थना करते हैं कि हे परमेश्वर, तुम मुझे इतना दो कि जिसमें परिवार का गुजारा हो जाए, मुझे भी भूखा न रहना पड़े और कोई अतिथि अथवा साधु भी मेरे द्वार से भूखा न लौटे। जैसे रामायण में शबरी और राम का संवाद, जिसमें शबरी के बेर इस दोहे के अर्थ को बड़े ही खूबसूरती से समझाते हैं। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारा मनोबल बढ़ाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कुछ संदेश आप हमें देना चाहते हैं तो वीडियो पर कमेंट कीजिए। धन्यवाद।